अब ऐसा है कि बिहार से एक आदमी 500 रुपे की टिकेट लेता है, दिल्ली में आता है, अस्पताल में 5 लाख रुपे का ओपरेशन फ्री में करा के वापस चला जाता है अब आपको दवाईयां मिलती हैं, पहले दवाईयां मिला नहीं करती थी अब आप डाक्टर के पास जाओ, डाक्टर जो दवाईयां लिखते हैं, वो खिड़की पे दवाईयां मिलती हैं मैं मानता हूँ लाइने बड़ी लंबी लंबी हैं, उसके बहुत बड़े कारण हैं उसका एक बहुत बड़ा कारण ये भी है कि दिल्ली में बाहर से भी बहुत लोग अब आ रहे हैं इलाज कराने के लिए हमने एक बॉर्डर का हॉस्पिटल है, उसका हमने सर्वे कराया था, 80% पेशेंट वहां दिल्ली के बाहर के थे अब अगर दिल्ली-दिल्ली के लोगों का इलाज करना हो तो जितने अस्पिताल बन गए इतने इस्पिताल बहुत है दिल्ली के लोगों का इलाज करने के लिए और अगर दिल्ली दिल्ली के लोगों का इलाज करना हो तो मुझे नहीं लगता आदे घंटे से जादा किसी अस्पिताल में आप घुसो और अपना इलाज करा के वापस आ सकते हो लेकिन इतनी लंबी लाइने इसलिए है क्योंकि पूरे देश में अब जिस किसम की विवस्था अपनी दिल्ली में है ऐसी विवस्था किसी राज्य के अंदर कहीं नहीं है जो अब दिल्ली के अंदर हो गई है सारी दवाईयां फ्री